हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। तो friends, UPSSSC latest news today, big breaking update, ताबड़तोड़ मीटिंग के बाद ताबड़तोड़ notice, J 2019 lower 2019 lekhpal vacancy अब तैयार हो जाओ। जी हाँ फ्रेंड्स, अब ताबड़तोड़ मीटिंग के बाद अब ताबड़तोड़ नोटिस की बारी आई है, जिसमें कुछ खास नोटिस है, आप समझ सकते हैं। Junior assistant 2019 typing test result, lower 2019 mains final answer key and result, दोनों में से कोई एक आप समझ सकते हैं, और फिर लेखपाल वैकेंसी नोटिफिकेशन, इन सब की बारी अब फाइनली आ चुकी है। मैं आपसे बोला था फ्रेंड्स कि अभी तक लोग हॉलीडेज चल रहे थे, धीरे धीरे कल से लौटे हैं, कल से मीटिंग स्टार्ट हुआ है, कल भी मीटिंग हुआ है, फिर आज भी मीटिंग हुआ है, ठीक है। और उम्मीद यह था कि आज ही आपका junior assistant typing test result upload हो जाएगा, बट अभी तक नहीं हुआ है। यानी कि अब जो काम स्टार्ट होगा वो कल से स्टार्ट होगा, यानी कल और परसों दो दिन में कुछ खास नोटिस, कुछ खास रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, जिसमें सबसे खास होने वाला है जूनियर असिस्टेंट 2019 टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट। उसके अलावा भी कोई एक और रिजल्ट हो सकता है। और फिर उसके बाद आप जान रहे हैं दो चीज़ बच जा रहे हैं, एक lower mains final answer key and result और एक जो है आपका लेखपाल नोटिफिकेशन। तो फ्रेंड्स ये भी बहुत जल्द आने वाले हैं। मैं आपसे पहले ही बता चुका हूँ कि 7-8 जनवरी तक लगभग उम्मीद है कि आदर्श आचार संहिता लग जाएगा, क्योंकि जब डेट घोषित हो जाएगा इलेक्शन का फिर उसी दिन से आपका आदर्श आचार संहिता लग जाएगा, यानी कि उससे पहले इन्हें नोटिफिकेशन देना ही देना है हर हाल में। मैं लेखपाल वैकेंसी की बात कर रहा हूँ और लोअर मेंस भी जो रिजल्ट है उसका उम्मीद है इस हफ्ते मतलब 7 तारीख तक जरूर आ जाएगा, यानी कि आदर्श आचार संहिता से पहले। बाकी भले आगे का प्रोसेस रुक जाए, लेकिन इसका रिजल्ट जो है और आपका फाइनल आंसर की है वो 7 तारीख तक आ जाना चाहिए। फिर दोनों में से कोई चीज़ जरूर आ जाना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो बहुत बड़ी अपडेट है, मीटिंग ओवर हो चुकी है 2 दिन की, हो सकता है फिर से कल कोई मीटिंग हो, क्योंकि फाइनली जो होता है एक मीटिंग जरूर होता है एक फाइनल साइन के लिए। जैसा कि आप जाने नोटिफिकेशन को रुका हुआ लेखपाल का, तो अभी क्या है लेखपाल से ज़्यादा इनका अब ध्यान जूनियर असिस्टेंट 2019 पर है, क्योंकि आप जान रहे हैं कैंडिडेट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं लगातार। 3 तारीख को महाधरना है, आपको मालूम है। जो जूनियर असिस्टेंट 2016 वाले कर रहे हैं उसमें 19 वाले भी इंक्लूड हो रहे हैं, ठीक है, इन्वॉल्व हो रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि इसका इफेक्ट ज़्यादा पड़ जाएगा UPSSSC पर। इस वजह से UPSSSC चाह रहा है पहले जूनियर असिस्टेंट वालों को निपटा लिया जाए, फिर उसके बाद लेखपाल वैकेंसी पे आगे काम किया जाए। यानी कि सबसे पहले उम्मीद यही है कि आपका जो जूनियर असिस्टेंट 2019 टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट आएगा उसके बाद ही कोई कुछ होने वाला है। तो जो भी अपडेट होगा फ्रेंड्स मैं आपको कल दोपहर तक दे दूंगा कि हाँ कल कंफर्म आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए आज कंफर्म नहीं हो पाया कि आज आने वाला, इसलिए मैंने आज आपको दोपहर में कोई अपडेट नहीं दिया। अदरवाइज मैं आपको दोपहर में अपडेट दे दिया होता कि हाँ आज रिजल्ट आने वाला है, लेकिन मुझे कोई कंफर्मेशन नहीं मिला, कोई मीटिंग में ऐसा कुछ नहीं दिखाया रिजल्ट कि हाँ कुछ आज ऐसा होने वाला है, इसलिए मैंने आपको अपडेट नहीं दिया। तो फ्रेंड्स अगर आपको जेन्युइन अपडेट सबसे पहले चाहिए, ठीक है, और बिल्कुल जेन्युइन हंड्रेड परसेंट ट्रू जैसा कि हमेशा मैं देता हूँ, तो उसके लिए आपको क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और उसके साथ साथ बेल आइकन प्रेस करना होगा ताकि मैं सबसे सही खबर सबसे पहले आप तक पहुंचा सकूं। मैं चाहता था आज भी कंफर्मली बोल दिया होता कि आज ही शाम को आपका रिजल्ट आ रहा है, बट मैंने ऐसा कंफर्मेशन नहीं दिया क्योंकि मुझे कंफर्मेशन अभी आज नहीं मिला था। लेकिन कल की अब मैक्सिमम पॉसिबिलिटी बन गई है कि आ ही जाएगी। मैक्सिमम क्या 99% पॉसिबिलिटी है, 1% मैं फ्यूचर पे छोड़ देता हूँ क्योंकि फ्यूचर कोई नहीं जानता है कब क्या चेंज हो जाए। लेकिन 99% पॉसिबिलिटी है कल एक रिजल्ट आने वाला है जो आपका junior assistant 2019 skill test result यानी कि टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट होने वाला है। उसके बाद लोअर मेंस रिजल्ट पे भी काम होगा और लेखपाल नोटिफिकेशन पर भी काम होगा। इन सब पर काम लगातार चलते रहेंगे। लेकिन अब आपको क्या करना है, आपको आगे के लिए तैयार हो जाना है, अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना है लेखपाल वैकेंसी के लिए, क्योंकि आप जानते हैं बहुत टफ वैकेंसी होने वाली है। इसमें ट्रिपल सी हटा दिया गया है, कुछ ही पोस्ट पर ट्रिपल सी मांगा जा रहा है, यानी कि कैंडिडेट ज़्यादा हो जाएंगे और जो पेट का कट ऑफ हो तो हाई रहने वाले। मैं बता ही चुका हूँ कि 90 परसेंटाइल से ऊपर है तभी आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं, चांस बन सकते हैं। उससे कम में मुझे नहीं लगता चांस बनने वाला है, क्योंकि जब 15 गुना बुलाया जाएगा तो आपके सामने सबको सच्चाई आ जाएगा। 15 गुना जोड़ने पर 93 परसेंटाइल तक आ ही रहा है। मैं 90 तक आपको उम्मीद दिला दे रहा हूँ कि हो सकता है कुछ लोग अब्सेंट हो जाए, कुछ लोग अप्लाई ना करे, तो 90 परसेंटाइल तक आपके चांसेस बन जाएं। इसलिए मैं कह रहा हूं फ्रेंड्स, अब भी प्रिपरेशन में लग जाइए। और मैंने स्ट्रेटजी आपको कई बार शेयर किया है, वैसे मैं एक वीडियो दे दूंगा कि आप 60 दिन में कैसे लेखपाल बन सकते हैं, बिल्कुल सही तरीके से, जेन्युइन तरीके से। आपको कहां से कौन सी किताबें लेनी है, कौन सी किताबें पढ़नी है, किस सब्जेक्ट के लिए कितना प्रैक्टिस करना है, मैंने सब कुछ उस वीडियो में चर्चा किया। मैं बताया था कि मैं पिछला लेखपाल एग्जाम कैसे क्लियर किया था, सब कुछ मैंने उस वीडियो में बता रखा है ऑलरेडी, ठीक है। उसमें बहुत ज़्यादा आप कुछ नहीं सोचना है, वो वीडियो थोड़ी लंबी है, शायद उन्नीस मिनट की है, उसे आप देखेंगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि आप लेखपाल के लिए कैसे प्रिपरेशन अपना स्टार्ट कर सकते हैं बिल्कुल जीरो से। उसमें आपको बहुत ज़्यादा मतलब परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरी स्ट्रेटजी, बुक लिस्ट सब कुछ आपको मिल जाएगा उसी एक वीडियो के माध्यम से, उसे आप लोग जरूर देख लें फ्रेंड्स। और बाकी उसके अलावा भी अगर कोई कंफ्यूजन है तो कोई डाउट होता है आपके मन में, तो मैं जरूर आपको फाइनली बाद में बता दूंगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हो उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कि हाँ मुझे ये चीज़ नहीं क्लियर हो रहा है, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, क्या करना चाहिए। बहुत से लोगों का होता है ग्रामीण परिवेश की बुक कौन सी ले, ये करे वो करे। फ्रेंड्स मैंने उसके क्लासेस भी चलाए थे, ठीक है, आप लोग वो भी मेरे वीडियोस देख सकते हैं, वहां से आप लोग अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। उसका भी लिंक मैं दे दूंगा, पूरा प्लेलिस्ट का ही लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। मैं दो साल पहले ही बोल दिया था जो लेखपाल वैकेंसी है वो दो हज़ार इक्कीस से पहले नहीं आने वाले, चाहे कुछ भी हो जाए। मैंने बोल दिया था जून दो हज़ार इक्कीस से पहले नहीं आएगा और दिसंबर दो हज़ार इक्कीस आ चुका है, आपके सामने है फ्रेंड्स, ठीक है। उस टाइम बहुत से लोग बोल रहे थे कि अफवाह फैला रहा है, निगेटिविटी फैला रहा है, अभी नोटिफिकेशन नहीं आएगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, लेकिन रिजल्ट आपके सामने। मैं तो जून दो हज़ार इक्कीस बोला था, मैं देख रहा हूँ दो हज़ार बाईस भी आ जाएगा। यहाँ पे आप सिचुएशन देख ही रहे हैं, दो दिन के लिए बचा दो हज़ार इक्कीस में, तो दो हज़ार बाईस भी आ सकता है, नोटिफिकेशन आते आते कुछ भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स बस मैं आपसे आप लोग यही कहूँगा आप लोग से कि आप लोग के हाथ में जो है वही काम करिए, ठीक है। अब आप लोग बहुत से लोग ये पूछ रहे हैं एग्जाम कब तक हो सकता है अगर नोटिफिकेशन आ जाता है इस वीक तो। तो फ्रेंड्स एग्जाम के बारे में आप देखें तो साफ साफ दिख रहा है इस समय ओमिक्रॉन केसेस बढ़ते जा रहे हैं, कोविड केसेस बढ़ते जा रहे हैं, कोविड थर्ड वेव आने के चांसेस बढ़ गए हैं।
तो इससे कहा जा सकता है कि इसका भी इफेक्ट एग्जाम पर पड़ मतलब एग्जाम्स पर पड़ सकता है, क्योंकि पुराने जो एग्जाम्स अभी तक वही नहीं हुए हैं। अभी फॉरेस्ट गार्ड होना बाकी है, कंबाइंड टेक्निकल होना बाकी है, आपका जे टू थाउजेंड एटीन होना बाकी है, ऐसे बहुत सारे पुराने एग्जाम्स होने बाकी है, फिर वीडियो एग्जाम होना बाकी है। तो आप इससे खुद सोच सकते हैं जो नया नोटिफिकेशन आएगा उसका एग्जाम कहाँ अभी इतना जल्दी हो पाएगा। तो कहीं ना कहीं देखा जाए नए गवर्नमेंट के गठन के तीन चार महीने बाद ही कुछ होने वाला है, क्योंकि अगर मान लीजिए फरवरी में फरवरी में आपका जो इलेक्शन वगैरह हो जाता है तो मार्च में गठन हो जाएगा गवर्नमेंट का, फिर एक दो महीने लोग इंजॉय करते हैं, अपना मंत्रालय वगैरह चेंज करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, उसमें टाइम लगता है। फिर फाइनली क्या होगा आपका मई जून तक आते आते क्या होगा, सबसे पहले पुराने एग्जाम्स पे ध्यान देंगे, जिसमें आपका वीडियो एग्जाम भी हो सकता है मई या जून तक। फिर उसके बाद लोग कहीं से नए नोटिफिकेशन के बारे में सोचेंगे, जिसमें आईटीआई इंस्ट्रक्टर है, फिर महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ती है, ये सब जब हो जाएंगे फिर उसके बाद लेखपाल का नंबर आएगा। तो इससे कहा जा सकता है कि जो लेखपाल का एग्जाम है अगस्त सितंबर में जा सकता है, जैसा कि 2015 में भी हुआ था, तेरह सितंबर को हुआ था, मुझे आज तक याद है, तेरह सितंबर 2015 को हुआ था और उसका जो रिजल्ट आया था पंद्रह दिसंबर 2015 को आया था, यानी कि लगभग दो महीने बाद आया था, दो महीने दो दिन बाद आया था। तो उसी हिसाब से इस बार भी दो सॉरी तीन महीने बाद, तो उसी हिसाब से इस बार भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस बार का भी एग्जाम अगस्त सितंबर तक जा सकता है, क्योंकि अगर मतलब न्यूज़पेपर में हवाबाजी की जा रही है कि हाँ इसी महीने आ जाएगा, इसी हफ्ते आ जाएगा, तो ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। ठीक है, नोटिफिकेशन भले आ जा रहा है इस हफ्ते, लेकिन जो आपका एग्जाम है अभी इतना जल्दी नहीं होने वाला है। अभी आयोग के ऊपर बहुत प्रेशर है, बहुत से एग्जाम से बहुत से रिजल्ट देने बाकी है, यानी बहुत से नोटिस देने बाकी है, इस वजह से अभी लेखपाल का एग्जाम होना पॉसिबल नहीं दिख रहा है। अब कुछ लोग जूनियर असिस्टेंट 2019 का कट ऑफ पूछ रहे थे। फ्रेंड्स अभी मैं कट ऑफ नहीं बता सकता हूं, क्योंकि मैंने इस पर जरा सा भी सर्वे नहीं किया है, जरा सा भी एनालिसिस नहीं किया है, तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा कितना कट ऑफ रहने वाला फाइनली, क्योंकि बहुत से लोग कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि इसका फाइनल कट ऑफ क्या हो सकता है। और लोअर 19 फ्रेंड्स मैं बता दूं आपका जो रिजल्ट है वो बहुत जल्द आने वाला है, इसका कट ऑफ हाई नहीं रहने वाला है, इसका कट ऑफ लो रहने वाला है। इसके कट ऑफ पे मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि इसका कट ऑफ कितना जाने वाला है। और फ्रेंड्स आपको ये भी मालूम है अगर आप इसमें सिलेक्शन नहीं पाते हैं तो लोअर की न्यू वैकेंसी भी आने वाली है, आप उसमें फिर से लग सकते हैं और फिर से अपना मतलब बेस्ट दे सकते हैं, फिर से आप सिलेक्शन पा सकते हैं। इसलिए आपको कभी भी निगेटिविटी नहीं लानी है मन में और हमेशा पॉजिटिव रहना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।